2030 की सेमिफाइनल का रुझान आ गया है 2024 के फाइनल का मुद्दा क्लियर हो गया है सिंगल लाइन एजिंटा है जो जितना मुफ्त का माल देगा वो उतना वोट पाएगा जो जितना डिलिवर करेगा उसे उतना वोट का रिटर्न गिफ्ट मिलेगा कुल मिलाकर कहानी ये है कि गैरंटी का फॉर्मिला पास हो गया है, बाकि सब फॉर्मिले, सारे समीकरण फेल हो रहे है मोदी को हराने के लिए कॉंग्रिस में मोदी का फॉर्मिला ही उठा लिया है विधान सभा चुनाव का पूरा कैंपेन गैरंटी पर चलाया गया मोदी ने गारेंटी तो दी लेकिन साथ में तुष्टी करण का मुद्धा भी उठाया और नतीजा ये निकला कि मोदी के फॉर्मिले से कॉंग्रेस जीतती हुई नजर आ रही है मोदी ने गारेंटी के फॉर्मिले से 2014 और 2019 का लोगसभा चुनाव जीता था अब 2023 का चुनाव कॉंग्रेस जीत रही है 2030 में तो कॉंग्रेस जीत हासल करते हुई नजर आ रही है लेकिन क्या 2024 के लोगसभा चुनाव में मोदी को कोई खत्रा नजर नहीं आता क्योंकि मोदी जिनको अनाच दे रहे हैं उन्हें वो देते रहेंगे किसान सम्मान निधी उन्हें मिलती रहेगी फ्री वाली योजनाएं भी चलती रहेंगे आईए आपको फाइनल सीट्स दिखाते हैं गैरंटी स्मचुके बात हो रही है तो राज़िस्थान में किसकी गैरंटी चलती हुई नजर आ रही है कॉंग्रेस पार्टी 94 से 104 सीटे जीती हुई नजर आ रही है क्लिया मैजॉर्टी दिखाई दे रही है राज़िस्थान में अशोग गैलोत की सरकार दुबारा सत्ता में आ सकती है इस एक्जिट पोल में तो यही दिखाई दे रहा है एक्जिट पोल्स के नतीजे राज़िस्थान में कॉंग्रेस की सरकार रिपीट होने का इशारा करते है राज़िस्थान में अशोग गैलोत की जादू का असर भी दिख रहा है बीजेपी की उमीदों पर पानी फिरता नसर आ रहा है अब विधान सुभा की दोसों में से 999 सीटों पर का एक्जिट पोल तो हमने आपके सामने डग दिया लेकिन वोट शेर क्या कहता है वोट शेर भी हम आपको दिखा देते हैं वोट शेर के लिहाँ से बीजेपी, 42 प्रतीशत, कॉंग्रेस, 43 प्रतीशत और अन्ये के पास बंधरा प्रतीशत इसका मतलब तो यह है कि यह लड़ाई बड़ी क्लोस थी बड़ी काची की लड़ाई थी यह मुकाबला बड़े ही काची का था और यह तो हम अपने संबादाता हूं कि अनुभव से, हमारी टीम के अनुभव से भी बता सकते हैं कि जितने लोगों तक हम पहुँच पाए यह बहुत ही क्लोस कॉंटेस्ट दिखाई दे रहा था लेकिन वोट शेर में तो यह दिखाई देता है इसकी कलपना ना बीज़पी के नेताओं ने की थी और ना ही कॉंग्रिस के नेताओं ने कॉंग्रिस तो यह मान कर चल रहे थी कि एंटी इंकंबिंसी इतने सालों की है अभी नहीं तो कभी नहीं कई जानकारों का भी ये मानना था कि मध्यप्रदेश में अगर अब कॉंग्रेस वरकार नहीं बनाएगी तो फिर कब बनाएगी। लेकिन एक्सिट पोल ये कह रहा है कि मध्यप्रदेश में बीज़पी को प्रचंट बहुमत मिलने जा रहा है। शिवराज सिंग चौहान की योजनाओ पर जनता की मोहर लग रही है। शिवराज को पूरे नंबरों के साथ पास किया है मध्यप्रदेश की जनता ने। इंडिया टीवी, CNX की एक्सिट पोल के मताबिक मध्यप्रदेश में विधान सुभा की 230 सीट में सी बीज़पी की 140 सी 169 सीट मिल सकती है। इस एक्सिट पोल के बाद सवाल उठेंगे मध्यप्रदेश में आखिर कॉंग्रेस की ये गत क्यूं हुई? पिछले चुनाव में जहां कॉंग्रेस को 114 सीटे मिली थी इस बार अधिक से अधिक 90 सीट इसे एक एक्सिटरा नहीं। लेकिन इस बार बीज़पी को 50 सीटों तक का फायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। आईए वोट शेयर की भी बात कर लेते हैं वोट शेयर क्या कहता है मध्यप्रदीश का। जब सीटों में इतना अंतर है तो जाहिर है वोट शेयर में भी अंतर दिखाई देना चाहिए और वोट शेयर में इस बार बीज़पी को जबरदस्त फायदा हो रहा है। जानी की यहां से भी जो घड रहा है वो बीज़पी के पास जा रहा है। पहुमत के लिए 45 सीटों के आविशक्ता होती है लेकिन उन्हें इससे ज्यादा सीटे आ सकती है। पिछली बार कॉंग्रेस को 60 सीटे मिले थी। यहां पर अगर एक ग्रे फाक्टर आप देखें कॉंग्रेस पार्टी के लिए तो वो यह है कि पिछली बार बहुत जादा सीटे थी। इस बार सीटों में कटोती हो रही है। कॉंग्रेस को 15 से 20 सीटे कम मिलने का अनुमान है। और अब वोट शेर आप देखें। वोट शेर में जहां 90 सीटों में बीजेपी 41 प्रतीशत पर दिखाई दे रही है। कॉंग्रेस पार्टी 43 प्रतीशत वोट शेर के साथ दिखाई दे रही है। ये भी चुनाव आखिर आखिर तक बीजेपी ने पूरी ताकत लगाई। ब्रश्राचार का मुद्दा उठाया, महादेवाप का मुद्दा उठाया। लेकिन वोट शेर में तो दिखाई देता है कि ये मुद्दा कुछ हद तक काम किया है। लेकिन अगर नतीजों में इससे देखें तो नतीजों में चटिज़गर में तो कॉंग्रेस की सरकार बन रही है। हमारे साथ हमारे दोस्त सहीयोगी जुड़े हुए हैं। बोपाल से अनुराग अमिताब हैं। रुची कुमार राइपूर से हमारे साथ जुड़ गई हैं। तो पहले हम चटिज़गर की बात कर लेते हैं। रुची, कॉंग्रेस खुश तो बहुत होगी ने एक्जिट पोल के बाद। देखे मिनाक्षी खुश भी है लेकिन कॉंग्रेस का ये कहना है कि जितनी सीट्स हमें एक्जिट पोल दिखा रहा उससे जादा हमारी सीट्स यहां पर आने वाली है। लेकिन एक तरी की खुशी है क्योंकि जो एक्जिट पोल हैं वो ये बता रहे हैं कि 36 गड़ में कॉंग्रेस की सरकार बनने जा रही है। कॉंग्रेस बहुत सारे पॉइंट्स गिना रही है जिसके हिसाब से उसको लग रहा है कि सीट जादा आनी चाहिए। उनका कहना है कि 5 साल जो भुपेज बगेल ने यहां सरकार चलाई और जो वादे करके वो आये थे वो काफी हद तक उन्होंने पूरे कर दिये बुपेज बगेल सरकार ने जिससे जनता खुश है। अब अगर आप 36 गड़ आएंगी तो करीब 70 फीसिदी आबादी मिनाक्षी यहां गाउ में रहती है। बुपेज बगेल जब कॉंग्रेस की सरकार पहले आई थी तब भी किसानों को कर्जा माफ एक बड़ा मुद्दा था जिसकी वज़े से उनकी सरकार आई थी और फिर धान खरीद का मसला था उसमें बोनस का मसला था। अब दुबारा भुपेज बगेल ने फिर कहा है किसानों का कर्जा माफ करेंगे धान खरीद के रेट बढ़ा दिये हैं जो धान खरीद में जो पैसा बोनस देना है उसका भी रेट बढ़ा दिया गया है। और एक बड़ी बात इस बार कॉंग्रेस को उमीद है कि उसके वोट शेयर में ज़्यादा बरहोतरी होगी क्योंकि जो लैंडलेस किसान थे उनको ये कर्जा माफी से कोई फायदा नहीं होता था तो अब लैंडलेस किसानों को ले भी कॉंग्रेस ने ऐलान कर दिया है कि वो आदिवासी हों की है चटिसगड में तो उनके उपर काफी हद तक ऑपील जरूर किया होगा अनुराग अमिताब हमारे साथ बोपाल से जुड़ गए है देखिए चटिसकड में तो जो उपीनियन था वही एग्जिट पोल भी है लेकिन जो मध्यप्रदेश में हो रहा है यो तो वाकई में चौंका देने वाला है मध्यप्रदेश में न सब विक्री बलकि एक लैंड चमतकारिक होगा खुद बीजेपी के लिए क्योंकि उन्होंने भी इतनी तगली उम्बीद नहीं की थी 173 सीट उन्हें 2003 में मिली थी और 165 सीट करीबन 2013 में मिली थी उन्हें भी उम्मीद नहीं थी कि ये लैंड स्लाइट विक्ट्री उन्हें मिलेगी अगर ये तीन तारी सेंट्रिक योजनाओं के जरीए और तमाम उनकी योजनाओं के जरीए मद्द परदेश में पैट की गई चाहो प्रधान मंत्री आवास योजनाओ या किसान कल्यांड योजनाओ नमबर दो अगर हम देखें मोदी के मनमें MP के बाद जो जिस योजना ने जो गेम चेंजर य योजना कही जा रही है जिसके चलते कम से कम तीस से चालेस ऐसी विदान समाएं जहां सी प्रतीशत से ज़्यादा महलाओं ने वोट दिया वो रही लाडली बहना योजना एक करोड 31 लाक महलाओं को साड़े बारा सो रुपे दे कर और शिवरात सिंग चोहान ने बकाइदा एक सो साठ से ज़ादा सभा करता ये लगातार ये जंता को समझाने की कोशिश की कि कॉंग्रेस भले ही आपको 1500 देने की बात कर रही है वो देगी लेकिन मैं आपको साड़े 1200 रुपे दे रहा हूं फिर धीरे से बढ़ा के 1500 करूंगा साड़े 1700 करूंगा और 3000 रुपे तक ल नम्बर तीन अगर ये आकड़े सही में वैसे ही हैं जैसे दिखाई देना है और तमाम संस्तारों पर दिखाई देना है ये तो कॉंग्रेस के लिए बेहत सैट बैक इसलिए है कि कॉंग्रेस ने अपने तमाम चुनाओ प्रचार में उन 20 लाग से जादा युवा वोटर्स के लिए कोई चेहरा कोई ऐसी योजना नहीं दी जिसके चलते वो युवा उनसे कनेक्ट हो पाता पिछले चुनाओं में हमने देखा था एक युवा चेहरा उनके पास था जो तरह दिस सिंधिया लेकिन इस चुनाओं में अगर हम देखेंगे तो पूरी कमान इस बार उसी कह रहे थे लेकिन अगर अभी नहीं तो फिर कब कर पाएगी कॉंग्रेस ये एक बड़ा सवाल अब कॉंग्रेस के सामने भी है मध्य प्रदेश में बहुत शुक्रिया रुची कुमार आपका भी अनुरागा मिताप आपका भी पूरी जानकारी के लिए